Welcome dear students, मैं अंकुर शर्मा पुनः वर्मी कंपोस्टिंग में तीसरे वीडियो को लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूँ। जिन दो वीडियोस में आपने पहले वीडियो में वर्मी कंपोस्ट के ओवरव्यू के बारे में जाना और दूसरे में आपने ये जाना कि किन-किन इंग्रेडिएंट्स को हम इस्तेमाल करते हैं वर्मी कंपोस्ट को प्रिपेयर करने में, कौन-कौन सी स्पीसीज होती हैं जिनको हम वर्मी कंपोस्टिंग के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, किस स्पीसीज का मल्टीप्लिकेशन रेट ज़्यादा होता है, कौन सी स्पीसीज कितने टाइम लिमिट में कितने ड्यूरेशन में वर्मी कंपोस्ट की प्रक्रिया को पूर्ण कर लेती है, इन चीज़ों को हमने जाना। अब इस तीसरे वीडियो में, वर्मी कंपोस्टिंग के तीसरे वीडियो में हम टाइप्स ऑफ वर्मी कंपोस्टिंग को जानने की कोशिश करेंगे। टाइप्स ऑफ वर्मी कंपोस्टिंग कि वर्मी कंपोस्टिंग के क्या-क्या टाइप्स होते हैं। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। The types of vermicomposting depend upon the amount of production and composting structure. The types of vermicomposting, जो वर्मी कंपोस्टिंग के टाइप्स हैं वो निर्भर करते हैं कि कितना हमारे पास प्रोडक्शन करने के लिए अमाउंट है, अमाउंट ऑफ प्रोडक्शन है, एंड कंपोस्टिंग स्ट्रक्चर, क्या हमारे पास कंपोस्टिंग स्ट्रक्चर्स हैं। इन दो चीज़ों पर आपकी types of vermicomposting depend करती है। Small scale vermicomposting, small scale vermicomposting is done to meet the personal requirement and farmer can harvest 5 to 10 tons of vermicompost annually. जो स्मॉल स्केल वर्मी कंपोस्टिंग होती है, जिसको नॉर्मली हम अपने फार्म्स में, हम अपने घरों में या जहाँ पर हमारे जानवर वगैरह रहते हैं वहाँ पे हम जो है उनको कर लेते हैं, जिससे हमारा जितनी हमारे पास खेती है, जितना हमारे पास लैंड है, उसके रिक्वायरमेंट के लिए निकल आता है। तो जो स्मॉल स्केल वर्मी कंपोस्टिंग होती है, is done to meet की जाती है पर्सनल रिक्वायरमेंट, जो हमारी पर्सनल रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करने के लिए, और उससे जो किसान है वो can harvest, उसे प्राप्त कर सकता है पाँच से दस टन, पाँच से दस ton of vermicomposting annually, पाँच से दस टन वर्मी कंपोस्ट को एनुअली वो प्राप्त कर सकता है। वाइल जबकि large scale vermicomposting is done, जो लार्ज लेवल पे वर्मी कंपोस्टिंग की जाती है, is done at commercial scale by recycling large quantity of organic waste with the production of more than 50 से 100 tons annually.
लार्ज स्केल जो वर्मी कंपोस्टिंग है is done at commercial scale, वो कॉमर्शियल स्केल पे की जाती है बाय रिसाइकलिंग, उसको रिसाइकिल करके large quality of, large quality of organic waste, बहुत ज़्यादा मात्रा में जो वेस्ट होता है, with the production of more than 50 से 100 tons annually. Methods of vermicomposting, क्या मेथड्स हैं वर्मी कंपोस्टिंग के? Vermicomposting is done by various methods, among them bed and pit methods are more common. जो वर्मी कंपोस्टिंग है बहुत से तरीके को द्वारा की जाती है, लेकिन जिसमें बेड और पिट मेथड जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक है बेड मेथड और एक है पिट मेथड। बेड मेथड को आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पे, इस तरीके की बेड्स बना दी जाती हैं और उनको कवर्ड कर दिया जाता है चारों तरफ से, और उसमें उसका प्रोडक्शन होता है कि ऊपर से हमने गोबर की खाद या जो ऑर्गेनिक वेस्ट और जो भी हमने एनिमल एक्सक्रेटा और जो लेगुमिनस और नॉन लेगुमिनस क्रॉप्स के जो ड्राई चोप्ड पीसेस होते हैं उनको हम ऊपर से डाल देते हैं और उसकी नीचे की तह में हम केंचुओं को जो है, अ, उसमें डालते हैं और ऊपर से हम पानी को छिड़कते रहते हैं। ये बेड मेथड है। आइए विस्तार से इसके बारे में जान लेते हैं। Bed method, composting is done on the पक्का कच्चा फ्लोर बाय मेकिंग बेड, चाहे पक्का हो चाहे कच्चा हो फ्लोर, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Six into two into two feet size, छः मीटर लंबा, दो मीटर चौड़ा और दो मीटर ही गहरा। Feet size of organic mixture. This method is easy to maintain and to practice, बहुत इजी है और इसको हम आसानी से कर सकते हैं। दूसरा है हमारा pit method. Pit composting is done in the cemented pits of size 5 into 5 into 3 feet. The unit is, uh, covered with thatch grass or any other locally available material. This method is not preferred due to poor aeration, waterlogging and bottom and more cost of production. ये जो पिट मेथड है इसमें ड्रेनेज भी सही नहीं रहता है कि अगर हम इसमें पानी डालते हैं मॉइस्चर के लिए तो उसका ड्रेनेज सही नहीं रहता। अगर ड्रेनेज सही नहीं रहेगा तो फिर उसमें केंचुए मर जाएंगे।
वाटर लॉगिंग भी इसमें बनी रहती है और साथ ही साथ इसका जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा आता है। इसके कारण हम पहले वाले मेथड को ही ज़्यादातर अडॉप्ट करते हैं, चाहे कच्चे स्थान पे करें या पक्के स्थान पे करें, वो जो मेथड है वो ज़्यादा प्रचलित है इन सब चीज़ों से। तो दो विधियाँ आपने अभी तक जानी है। चलिए अब बात करते हैं प्रोसेस ऑफ वर्मी कंपोस्टिंग की। वर्मी कंपोस्टिंग की क्या प्रोसेस है? Following steps are followed for vermicompost preparation. Following steps are followed for vermicompost preparation. Vermicomposting unit should be in a cool, moist and shady site. जो हमारी वर्मी कंपोस्टिंग की यूनिट है वो ठंडे, आर्द्रता वाले और एक छाया वाले स्थान पर होनी चाहिए। जिस जगह हमने यूनिट का सिलेक्शन किया है, चाहे हम पिट मेथड से करें चाहे हम बेड मेथड से करें, प्रयास हमारा ये रहना चाहिए कि वो जो स्थान है वो ठंडा हो, उसमें आर्द्रता हो, मॉइस्चर हो, और जो उसकी लोकेशन है वो छायादार स्थान पर होनी चाहिए। Cow dung and chopped dried leafy materials. Cow dung गोबर, गाय का गोबर, या चोप्ड कटा हुआ, ड्राइड सूखा, लीफी मटेरियल पत्तीदार पदार्थ जो होता है, आर मिक्स्ड उसको मिलाया जाता है इन the proportion, इस अनुपात में तीन अनुपात एक, three is three is to one, and are kept for partial decomposition for fifteen से ट्वेंटी डेज। फिर से इस बात को समझते हैं कि cow dung are cow dung and chopped dry leafy materials are mixed in the proportion of three is to one and are kept, उसको रखते हैं फॉर पार्शियल डिकम्पोजिशन फॉर 15 से 20 डेज। A layer of 15 से 20 centimetre of chopped dry leaves, जो सतह होती है 15 से 20 सेंटीमीटर की, वो चॉप्ड ड्राई लीव्स जो कटी हुई सूखी पत्तियाँ ग्रास हैं, शुड बी केप्ट, उनको रखा जाना चाहिए as a bedding material at the bottom of the bed.
Beds of partially decomposed material, जो बेड्स होती हैं पार्शियली डिकम्पोज्ड मटेरियल की, of size six into two into two feet should be made. उनका साइज जो है six into two into two feet होना चाहिए। जो बेड्स बनाते हैं हम कि ये हमारा पार्शियली डिकम्पोज्ड मटेरियल है, तो उस मटेरियल की बेड्स को हम six into two into two feet size का बनाएँ। Each bed should contain, each bed should contain 1.5 से 2 quintal of raw material and the number of beds can be increased as per raw material availability and requirement. Each bed should contain, प्रत्येक बेड में होना चाहिए डेढ़ से दो quintal of raw material and the number of beds, और जितनी भी नंबर ऑफ बेड्स हैं कैन बी इंक्रीज्ड, वो बढ़ाई जा सकती हैं एज पर रॉ मटेरियल, कि हमारे पास कितना रॉ मटेरियल है और उसकी कितनी अवेलेबिलिटी है और हमें कितनी रिक्वायरमेंट चाहिए। रेड अर्थवर्म, आइसिनिया फोर्टिडा की बात कर रहा हूँ, रेड अर्थवर्म 1500 से 2000, 1500 से 2000 should be released on the upper layer of bed. जो रेड अर्थवर्म्स हैं 1500 से 2000 को छोड़ना चाहिए बेड की अपर लेयर पे। Water should be sprinkled, water should be sprinkled, जो पानी है उसको स्प्रिंकल करना चाहिए with can immediately after the release of worms. जैसे ही हमने अर्थवर्म्स को रिलीज किया है उसके बाद ही वाटर को स्प्रिंकल करना चाहिए। Bed should be kept moist, जो हमारी बेड्स हैं उनको हमें आर्द्रता से भरा हुआ ही रहना चाहिए, मॉइस्चर उसमें बना ही रहना चाहिए by sprinkle of water daily. Daily उनके ऊपर हम स्प्रिंकल करें किसी फुब्बारे से या वाटरिंग कैन वगैरह से, हजारा वगैरह से। And by covering with gunny bags polythene, और उनको हम कवर भी कर सकते हैं जो हमारी गनी बैग्स होते हैं और जो पॉलीथिन होते हैं या धान का पुआल होता है या केले के पत्ते होते हैं, ऐसे वेजिटेटिव स्ट्रक्चर्स, ऐसे वेजिटेटिव कवर्स जिससे अगर हम उसको बेड्स को ढक भी दें तो ऑक्सीजन का फ्लो अच्छे से होता रहे और केंचुए मरे ना। मेन एम ये होता है कि उसका मॉइस्चर ज़्यादा से ज़्यादा ना सूखे और केंचुए का जो ऑक्सीजन है वो भी प्रॉपर मात्रा में उनको मिलता रहे।
Bed should be turn once after 30 days for maintaining aeration and proper decomposition. 30 दिन के अंतराल पर उन बेड्स को हमको टर्न करता रहना चाहिए, आगे पीछे करते रहना चाहिए, जिससे हम एक प्रॉपर एरेशन और प्रॉपर डिकम्पोजिशन को इनिशिएट कर सकें। Compost gets ready in 45 से 50 डेज। जो कंपोस्ट है हमारी वो 45 से 50 दिन में तैयार हो जाती है। और जैसा कि पहले वीडियो में आपको बताया था कि आइसेनिया फर्टिडा जो रेड अर्थवर्म है उसका मल्टीप्लिकेशन रेट इतना हाई होता है कि वो 45 से 50 डेज में ऑर्गेनिक वेस्ट को वर्मी कंपोस्टिंग में कन्वर्ट कर देता है। The finished product is three fourth of the raw material used. The finished product, जो हमारा प्रोडक्ट फिनिश्ड है वो थ्री फोर्थ होता है आपका रॉ मटेरियल के। जितना भी हमने रॉ मटेरियल इस्तेमाल किया है उस रॉ मटेरियल के तीन चौथाई, थ्री फोर्थ ही हमारा raw material. Finished product is three fourth of the raw material used. Next है harvesting. When raw material is completely decomposed, when raw material is completely decomposed, it appears black and granular. जब हमारा रॉ मटेरियल पूरी तरीके से डिकम्पोज हो जाता है तो वो काला और दानेदार के रूप में प्रतीत होता है। Watering should be stopped as compost gets ready. जब हमारा कंपोस्ट रेडी हो जाता है तो हम पानी देना बंद कर देते हैं। The compost should be kept over a heap of partially decomposed cow dung so that earthworms could migrate to cow dung from compost. The compost should be kept, compost को उस जगह पर रखना चाहिए, ओवर अ हीप ऑफ, मतलब जो पूरी तरीके से डिकम्पोज्ड है उसके ऊपर हम रखें, जिससे compost cow dung so that the earthworms could migrate, जिससे केंचुए हमारे एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाके काउ डंग और कंपोस्ट में एंटर कर सकें। आफ्टर टू डेज, दो दिन के बाद कंपोस्ट कैन बी सेपरेटेड, दो दिन बाद हम कंपोस्ट को सेपरेटेड कर सकते हैं एंड सीव्ड फॉर यूज, और हम उसको इस्तेमाल कर सकते हैं अपने एग्रीकल्चरल लैंड में या मैन्योर्स के रूप में, जहां हम जिस तरीके से जिसकी अवेलेबिलिटी है। ये बेड्स हैं रॉ मटेरियल की जो आपको दिख रही है, और ये रेड अर्थवर्म है, यूज़ के लिए हम इनको यूज़ कर सकते हैं। चलिए, तो ये हमारा तीसरा वीडियो यहीं ख़त्म होता है।